नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका StudyIQ PCS में। आप हैं मेरे साथ, मेरा नाम है सुमित। और दोस्तों दो बज चुके हैं, दो बजे हमारा सेशन रहता है Modern History का, जिसमें Modern History को हम एमसीक्यू की फॉर्म में कवर कर रहे हैं। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। सैंतीसवां सेट यहाँ पर लगा रहे हैं Modern History का। टोटल चालीस सेट हैं आप जानते हैं, और चालीस टेस्ट, चालीस जो सेट हैं इसमें हमारे हज़ार क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे Modern History के। और हमने ऑलमोस्ट सभी टॉपिक्स पर ऑलमोस्ट सभी टॉपिक्स पर हमने सवाल लगाए हैं और सभी टॉपिक्स को हम कवर कर चुके हैं। तो Modern History का ये सैंतीसवां सेट है और इंपॉर्टेंट जानकारी यहाँ पर यूपीएससी प्लस यूपीपीसीएस का जो लाइव कोर्स है वो लॉन्च हो चुका है। सभी दोस्त यहाँ पर सेशन से जुड़ेंगे और लाइव कोर्स लॉन्च हो चुका है। और साथ ही में आप देखेंगे इसमें आपको टेस्ट सीरीज मिलेंगे, क्रैश कोर्स मिलेंगे, प्री प्लस मेंस, हर तरह का एक्सेस आपको मिलेगा। कंप्लीट कोर्स है खुद में यूपीएससी प्लस यूपीपीसीएस, दोनों एग्जाम्स एक साथ आप टारगेट कर सकते हैं। साथ ही में सिर्फ यूपीपीसीएस की तैयारी करने वाले दोस्तों के लिए भी यहाँ पर आपको कोर्स मिलेगा और डिस्काउंटेड प्राइस पर लेने के लिए कोड याद रखेंगे, कोड लगाना होगा। उसी तरह से सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अभी जो इस समय है वो है पार्थ टेस्ट सीरीज़। क्यों? क्योंकि चौदह मई को आप जानते हैं कि यूपीपीसीएस का एग्ज़ाम होना है। चौदह मई को यूपीपीसीएस का एग्ज़ाम होना है और पार्थ टेस्ट सीरीज़ लॉन्च हो चुकी है इसके लिए, जिसके अंदर आपको टोटल पच्चीस, ट्वेंटी फाइव टेस्ट मिलेंगे, जिसके अंदर आपको एनसीईआरटी पर आधारित टेस्ट मिलेंगे, जिसके अंदर आपको PYQs पर आधारित टेस्ट मिलेंगे, साथ ही में आपको करंट अफेयर के बोनस टेस्ट मिलेंगे, आपको साथ ही में यूपी स्पेशल जीके भी देखने को मिलेगी। तो कंप्लीट पैकेज है यूपीपीसीएस Prelims के लिए। और यहाँ पर कोड याद रखेंगे एस के टेस्ट अगर डिस्काउंटेड प्राइस पर चाहिए। और यूपीपीसीएस की तरह बीपीएससी के लिए भी कोर्सेज हैं, कंबाइंड कोर्स है यूपीएससी प्लस बीपीएससी का, लाइव कोर्स है, लाइव क्लासेस होंगी, रिकॉर्डेड क्लासेस होंगी, क्रैश कोर्स होगा, टेस्ट सीरीज होगी, प्री होगा, मेंस होगा, सब चीज़ों का कंप्लीट कोर्स है। ट्वेंटी थ्री थाउजेंड में आप यहाँ पर ले सकते हैं। और सिर्फ बीपीएससी की भी तैयारी आप कर सकते हैं, कंप्लीट कोर्स है। ट्वेंटी थ्री थाउजेंड नहीं, अगर इससे कम प्राइस पर और डिस्काउंटेड प्राइस पर चाहिए तो दोनों में कोड लगाना याद रखेंगे। और इनमें से किसी भी स्टेट का आप कोर्स ले सकते हैं, Prelims का क्रैश कोर्स सिर्फ सेवन डबल नाइन में अगर कोड लगाएंगे एस के स्टेट, ठीक है, अगर कोड लगाएंगे एस के स्टेट। और सेशन की शुरुआत हो चुकी है दोस्तों, सेशन से जुड़ेंगे सभी दोस्त, सेशन से जुड़ेंगे, सेशन की शुरुआत हो चुकी है। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या, क्या कहता है। कहता है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। कहता है पहली स्टेटमेंट पढ़ो, पढ़ते हैं, modernisation took place in nineteenth century in India.
दोस्तों भारत के अंदर नाइनटीन्थ सेंचुरी, जब बात कर रहा है नाइनटीन्थ सेंचुरी तो 1800 से 1899 की बात कर रहा है। ये जो समय है भारत में, यहाँ पर आप देखेंगे कि पढ़े लिखे लोगों की एक इंटेलेक्चुअल इंटेलेक्चुअल क्लास यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। ऐसे लोग जो विद्वान थे, पढ़े लिखे थे, सोशो रिलीजियस रिफॉर्म्स, समाज में सुधार ले लाना चाहते थे, ऐसे आपको काफ़ी ज़्यादा महान लोग दिखेंगे, जैसे कि राजा राममोहन रॉय भी इसी फेज में दिखेंगे, ईश्वर चंद विद्यासागर भी दिखेंगे, ठीक है, एम जी रानाडे दिखेंगे आपको, यहाँ तक कि स्वामी विवेकानंद भी इसमें दिखेंगे। उसके अलावा और भी कई सारे कई सारे समाज सुधारक थे, केशव चंद्र सेन हो गए, द्वारकानाथ टैगोर हो गए, देवेंद्र नाथ टैगोर हो गए, ये सभी जितने भी, और साथ में दयानंद सरस्वती भी हो गए, तो जितने भी समाज सुधारक थे आपको इस फेज में मिलेंगे। और इस फेज के जो समाज सुधारक थे ये पढ़े लिखे इंटेलेक्चुअल लोग थे। शिक्षा की वजह से ये लोग अपने विचारों को लोगों के आगे रख पाए, विदेशियों में विदेशों में और इंडिया में कैसा लाइफ है, कैसा कंपैरिजन है उसको कर पाए, इंसान का जीवन कैसा होना चाहिए। और इनके जो रिफॉर्म्स थे, इन समाज सुधारकों के जो रिफॉर्म्स थे वो सोशल रिफॉर्म तो थे ही, साथ में उसमें एक बहुत बड़ा एंगल था रिलीजियस रिफॉर्म्स का। रिलीजियस रिफॉर्म्स का कई बार क्वेश्चन पूछता है, कई बार क्वेश्चन पूछता है कि भाई जो सोशो रिलीजियस रिफॉर्म्स हैं इनको हम सोशल रिफॉर्म्स क्यों नहीं कहते हैं, ये क्यों रिलीजियस क्यों रिलीजियस रिफॉर्म भी इसको कह रहे हैं? क्योंकि दोस्तों इस समय का जो फेज है, ये जो फेज है सोसाइटी का, भारत के अंदर लोगों की लाइफ जो डिसाइड होती थी, लोगों के जीवन में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता था उस समय जो धर्म है, जो रिलीजन है, किस प्रकार की मान्यताओं, किस तरह प्रकार की पूजा पद्धति को फॉलो करते हैं, किस प्रकार के जीवन को जीते हैं, ये मैक्सिमम चीज़ें धर्म से डिसाइड होती थी। तो रिलीजन डिसाइड करता था लोगों की लाइफ। तो अगर आपको समाज में सुधार लाना है, सोशल रिफॉर्म लाना है, तो रिलीजियस रिफॉर्म लाना बहुत ज़रूरी था। तो ये सारे रिफॉर्म सोशो रिलीजियस रिफॉर्म कहलाए गए। तो कहता है मॉडर्नाइजेशन, अब ये रिफॉर्म्स जब आए तो यहाँ पर आपको मॉडर्न थिंकिंग देखने को मिलेगी। इस समय मॉडर्न थिंकिंग देखने को मिलेगी। कैसी मॉडर्न थिंकिंग? आपको लॉजिकल थिंकिंग पर जोर दिया गया, रैशनल थिंकिंग पर जोर दिया गया, किस तरह के वैल्यूज हों, ह्यूमनिस्टिक ह्यूमनिस्टिक वैल्यूज हों, यानी कि मानवतावादी वैल्यूज हों, रैशनल हों, तार्किक हों, तर्कसंगत चीजें हों, यानी कि धर्म के अंदर सुधार लाना है तो अंधविश्वास को दूर करना होगा, तर्क पर चलना होगा और धर्म को भी तर्क के नज़रिए से देखना होगा। ये सारी बातें आपको इस समय देखने को मिलेंगी, जो कि एक रेनेसां यानी कि भारत के अंदर इस समय रिफॉर्म्स होते हैं, ठीक है। तो मॉडर्नाइजेशन का फेज शुरू होता है नाइनटीन्थ सेंचुरी में, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। कहता है scientific approach and other such ideas were considered to be basis of socio religious movement. Scientific approach, logical thinking, rational thinking कैसी है? साइंटिफिक थिंकिंग के ही ये आपको उदाहरण देखने को मिलते हैं। तो लॉजिकल और रैशनल थिंकिंग का मतलब साइंटिफिक थिंकिंग का ही ये पार्ट है। तो साइंटिफिक थिंकिंग या फिर लॉजिकल रैशनल थिंकिंग से समाज सुधरा, यानी कि जो सेकंड स्टेटमेंट है ये एक्सप्लेनेशन है पहली वाली स्टेटमेंट की, और दोनों ही सही है। कहाँ पर हमें एक ऐसा ऑप्शन दिखता है, तो बी जो है both A and R correct, और आर जो है वो एक ही करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो सही जवाब है बी। अगला क्वेश्चन कहता है which of the following classes was first influenced by the western civilization. Western civilization ने पहले सबसे पहले कौन से प्रकार के वर्ग को भारत में प्रभावित किया? तो भारत के अंदर सबसे पहले वेस्टर्न सिविलाइजेशन ने जिनको प्रभावित किया वो थे educated middle class. Educated middle class ने आपको जो देखने को मिलेंगे, जितने भी आपको ये स्कॉलर्स मिलेंगे, जो समाज सुधारक मिलेंगे, ये पढ़े लिखे थे और साथ ही में ये मिडिल क्लास का भी पार्ट थे। तो पढ़ी लिखी मिडिल क्लास आगे आई और इन्होंने बाकी मिडिल क्लास के अंदर रिफॉर्म शुरू करे। और आप देखेंगे मिडिल क्लास में ही रेवोल्यूशन आता है। बाद में जब कांग्रेस आती है तो वो भी मिडिल क्लास एजुकेटेड लोगों से ही मिलकर बनती है। तो इस तरह से आप देखेंगे सबसे पहले वेस्टर्न एजुकेशन ने किनको प्रभावित किया सबसे ज़्यादा, एजुकेटेड और ख़ास तौर पर हिंदू मिडिल क्लास। मुस्लिम जो मिडिल क्लास थी उस वक्त वो भी ज़्यादा प्रभावित नहीं हो पाई वेस्टर्न एजुकेशन से। और इसीलिए रिफॉर्म्स भी आप देखेंगे, रिफॉर्म्स भी अगर देखेंगे तो हिंदू सोसाइटी में ही ज़्यादातर रिफॉर्म्स उस समय आपको देखने को मिलेंगे। मुस्लिम सोसाइटी में रिफॉर्म्स नहीं आ पाए, क्यों? उसका कारण है कि जो उस समय की मुस्लिम मिडिल क्लास थी वो इतना ज़्यादा प्रभावित नहीं हो पाई इन साइंटिफिक और रैशनल थिंकिंग से। हालांकि कुछ आपको दिखेंगे logical rational thinkers Muslim society में, लेकिन उनकी बातों पर बाद में अमल नहीं हुआ, पूरी सोसाइटी में एक रिफॉर्म नहीं आ पाया, कुछ लोग तक वो रिफॉर्म सीमित रह गया। Who among the following great man is called father of Indian awakening? Father of Indian awakening कौन से व्यक्ति को इनमें से कहा जाता है? बताने की आवश्यकता नहीं होगी। राजा राममोहन रॉय जो हैं, राजा राममोहन रॉय को फादर ऑफ इंडियन रेनेसां भी कहा जाता है। तो राजा राममोहन रॉय को फादर ऑफ इंडियन रेनेसां कहा जाता है।
Prophet of prophet of Indian nationalism कहा जाता है। साथ ही में इनको ब्रिज कहा जाता है between past and the future, father of Indian nationalism कहा जाता है, प्रॉफिट ऑफ इंडियन नेशनलिज्म कहा जाता है, father father of modern India, याद रखेंगे फादर ऑफ मॉडर्न इंडिया कहा जाता है। बहुत ज़्यादा विद्वान व्यक्ति थे, पर्शियन भाषा जानते थे, इंडियन हिंदी जानते थे, इंग्लिश जानते थे, लैटिन जानते थे, संस्कृत जानते थे, बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान था और बहुत विद्वान व्यक्ति थे राजा राममोहन रॉय। और आप जानते हैं कि सती प्रथा जो भारत में बैन हुई थी वो राजा राममोहन रॉय के ही एफर्ट्स के कारण हुई थी, ठीक है। और फर्स्ट मॉडर्न मैन भी इनको कहा जाता है, first modern first modern man भी इन्हें कहा जाता है। आप सोच सकते हैं इनकी थिंकिंग अपने समय से कितनी आगे रही होगी कि जब सती प्रथा बहुत आम चीज़ होगी समाज के अंदर, सोसाइटी में, उसका विरोध करना, तर्क देना, उसके उसके विरोध में खड़े होना, कानून पास करवाने के लिए मुहिम छेड़ना, ये सारी चीज़ें उस समय कितनी ज़्यादा मुश्किल रही होंगी। और राजा राम मोहन राय को इसीलिए मॉडर्न मैन और युगदूत भी कहते हैं, युग दूत भी कहते हैं, ठीक है। राजा राम मोहन रॉय को युगदूत भी कहते हैं। The first institution established by Raja Ram Mohan Roy, Raja Ram Mohan Roy के द्वारा एस्टैब्लिश किया गया पहला इंस्टीट्यूशन आपको कौन सा दिखेगा? तो सबसे पहले राजा राम मोहन रॉय ने 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की थी। आत्मीय सभा की 1815 में स्थापना की थी। उसके बाद 1828 में, 1828 के अंदर बनाते हैं, 1828 में बनाते हैं ब्रह्म सभा, और बाद में इसका नाम चेंज होकर कर दिया जाता है ब्रह्म समाज, ठीक है। तो 1815 के अंदर क्या बन चुकी थी? 1815 के अंदर आप देखेंगे, ठीक है, 1815 के अंदर बन चुकी थी आत्मीय सभा। तत्वबोधिनी सभा, तत्वबोधिनी सभा किसने बनाई थी? ये बनवाई थी देवेंद्रनाथ, देवेंद्रनाथ टैगोर ने। इन्होंने बनाई थी तत्वबोधिनी सभा कब? अठारह में, ठीक है, अठारह में। तो तत्वबोधिनी सभा अठारह में बनती है। बाद में जब राजा राम मोहन रॉय की मृत्यु हो जाती है तो तत्वबोधिनी सभा के फाउंडर देवेंद्रनाथ टैगोर कमान संभाल लेते हैं किसकी? ब्रह्म समाज की। तो देवेंद्रनाथ टैगोर तत्वबोधिनी सभा स्थापित करते हैं और बाद में ब्रह्म समाज से भी जुड़ जाते हैं और ब्रह्म समाज को भी लीड करते हैं। Brahma Samaj was established in the year of, Brahma Samaj कौन से ईयर में एस्टैब्लिश किया गया था? तो इसको एस्टैब्लिश किया गया था 1828 में। 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना होती है। 1828 में 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना होती है, राजा राम मोहन रॉय करते हैं। Who gave the title Raja to Raja Ram Mohan Roy? Raja Ram Mohan Roy को राजा जो टाइटल है, उपाधि है, ये किसने दी थी? तो ये दी थी उस समय के जो मुगल बादशाह थे, उस समय के नाम के मुगल बादशाह थे। अंग्रेजों का कब्जा ऑलरेडी हो चुका था बहुत भारत के एडमिनिस्ट्रेशन पे। तो जो अकबर थे, अकबर टू, अकबर टू, अकबर द्वितीय याद रखेंगे, सिर्फ अकबर याद नहीं रखेंगे, अकबर द्वितीय जो थे इन्होंने राजा राम मोहन रॉय को राजा की उपाधि दी थी, ठीक है, राजा की उपाधि दी थी। अगला क्वेश्चन कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है consider the following statements. Calcutta Unitarian Committee, Tabernacle of the New Dispensation, Indian Reform Association. Keshav Chandra Sen is associated with which? Keshav Chandra Sen इनमें से कौन से संगठन से, कौन से संस्थाओं से जुड़े हुए हैं? ठीक है, तो केशव चंद्र सेन इनमें से किससे जुड़े हुए हैं? तो सबसे पहली चीज तो याद रखनी होगी कि यूनिटेरियन जो कमेटी थी, इसका यूनिटेरियन कमेटी ऑफ कैलकाटा जो थी, ये 1823 के अंदर, 1823 के अंदर इसकी स्थापना होती है। किनके द्वारा? राजा राम मोहन रॉय प्लस द्वारकानाथ, द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा। राजा राममोहन रॉय और द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा। द्वारकानाथ टैगोर कौन थे? ये उस समय के एक फेमस इंडस्ट्रियलिस्ट थे, एक इंडस्ट्रियलिस्ट थे माने जाने और इंडस्ट्रियलिस्ट थे। और ये किन के पिताजी थे? द्वारकानाथ टैगोर जो थे ये पिताजी थे देवेंद्रनाथ टैगोर के, देवेंद्र नाथ टैगोर के पिताजी थे द्वारकानाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर कौन? वही देवेंद्रनाथ टैगोर जिन्होंने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। और देवेंद्रनाथ टैगोर के बेटे थे, इनके पुत्र थे, इनके बेटे थे कौन? वो थे रविंद्रनाथ टैगोर। तो आप देख सकते हैं रविंद्रनाथ टैगोर एक बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल फैमिली से आते हैं पहले से ही। इतिहास में इनकी फैमिली ऑलरेडी पहले से भारत में कंट्रीब्यूट करती रही है बहुत लंबे समय से। तो देवेंद्र नाथ टैगोर के पिताजी थे द्वारकानाथ टैगोर, जिनके साथ मिलकर राजा राममोहन रॉय ने 1823 में कैलकाटा यूनिटेरियन कमेटी की स्थापना की। तो पहला एलिमिनेट कर देते हैं, बचे टू एंड थ्री, ठीक है। अब यहाँ पर देखें तो इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन से जुड़े हुए थे केशव चंद्र सेन और tabernacle of the New Dispensation से जुड़े हुए थे केशव चंद्र सेन। सही जवाब है टू एंड थ्री। अब यहाँ पर एक बार बता देते हैं केशव चंद्र सेन कौन थे। ये भी एक समाज सुधारक थे अपने समय के, और ये भी हिंदू समाज के अंदर रिफॉर्म लाने के लिए जाने जाते थे। इनको भी इंग्लैंड के अंदर बुलाया गया था हिंदू जो फिलॉसफी है उसके ऊपर अपने विचार रखने के लिए। और आपको याद करना होगा कि हमने पढ़ा है ब्रह्म समाज।
ब्रह्म समाज जो है इसकी स्थापना होती है राजा राममोहन रॉय द्वारा। कब? 1828 के अंदर। 1828 में राजा राममोहन के द्वारा इसकी स्थापना होती है। और फिर बाद में बाद में आप देखेंगे कि ब्रह्म समाज में जब राजा राममोहन रॉय की मृत्यु हो जाती है, इनके बाद ब्रह्म समाज से जुड़ते हैं देवेंद्रनाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर जुड़ते हैं। और उसके बाद आप देखेंगे कि अठारह सौ अठारह सौ छियासठ में, अठारह सौ छियासठ के अंदर देवेंद्रनाथ टैगोर जुड़ते हैं। मतलब उससे पहले जुड़ चुके होते हैं देवेंद्रनाथ टैगोर, लेकिन अठारह सौ छियासठ में क्या होता है, देवेंद्रनाथ टैगोर और केसी केशव चंद्र सेन, ठीक है, केशव चंद्र सेन के बीच में यहाँ पर विवाद आइडियोलॉजी को लेकर डिफरेंसेस खड़े हो जाते हैं। होता क्या है, रविंद्रनाथ टैगोर के बाद देवेंद्रनाथ टैगोर भी जुड़ते हैं ब्रह्म समाज से, और केशव चंद्र सेन भी जुड़े हुए होते हैं ब्रह्म समाज से। अब केशव चंद्र सेन जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा लिबरल पॉलिसीज अपनाने लग जाते हैं, दूसरे धर्मों का जो इन्फ्लुएंस है उनके जैसी चीज़ों को भी इंट्रोड्यूस करने लग जाते हैं ब्रह्म समाज के अंदर, और यहाँ पर फिर विवाद खड़ा होता है आइडियोलॉजी को लेकर देवेंद्रनाथ टैगोर और केशव चंद्र सेन के बीच में। देवेंद्रनाथ टैगोर चाहते हैं कि ब्रह्म समाज जो ओरिजिनल ब्रह्म समाज है, जो ओरिजिनल ब्रह्म की टीचिंग है हिंदू फिलोसॉफी में, उस पर चले, और केशव चंद्र सेन उसमें थोड़े चेंजेस और लिबरल फॉर्म को अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे चढ़ के बंटवारा हो जाता है और ब्रह्म समाज जो है, ब्रह्म समाज जो है ये टूट जाता है, डिवाइड हो जाता है किसके बीच में, देवेंद्रनाथ टैगोर का आदि ब्रह्म समाज। आदि मतलब आदि ब्रह्म समाज मतलब वो ब्रह्म समाज जो कि ओरिजिनल ब्रह्म समाज है, ओरिजिनल टीचिंग्स पर आधारित है, और केशव चंद्र सेन का भी एक ब्रह्म समाज बन जाता है। अब ब्रह्म समाज ब्रह्म समाज टूट गया है आदि ब्रह्म समाज में अठारह सौ छियासठ में, और केशव चंद्र सेन के ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया के ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया में टूट गया है, ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया में टूट गया है। और इसके बाद इनके कई सारे यंग लोग केशव चंद्र सेन से जुड़ते हैं लिबरल आइडियाज़ की वजह से। और अट्ठारह सौ अठहत्तर में अट्ठारह सौ अठहत्तर में फिर से डिवीजन हो जाता है ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया में, और ब्रह्म समाज से टूटकर एक नया ऑर्गेनाइजेशन निकलती है जिसको कहा जाता है साधारण ब्रह्म समाज। साधारण ब्रह्म समाज, साधारण ब्रह्म समाज को स्थापना कौन करता है? आनंद मोहन बोस। ठीक है, तो याद रखेंगे अठारह सौ अट्ठाईस में ब्रह्म समाज की स्थापना होती है। अठारह सौ छियासठ में टूटता है देवेंद्र नाथ का आदि ब्रह्म समाज, केशव चंद्र सेन का ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया। 1878 में फिर से इसमें से टूटकर निकलता है, केशव चंद्र सेन वाले ब्रह्म समाज में से टूटकर निकलता है क्या? आनंद मोहन बोस का साधारण ब्रह्म समाज। अब इसकी वजह क्या है? यहाँ पर डिवीजन आइडियोलॉजिकल था 1866 में। 1878 में ये होता है क्योंकि केशव चंद्र सेन लिबरल व्यक्ति माने जाते हैं धर्म को लेकर, और वैसे हिंदू धर्म के अंदर रिफॉर्म लेकर आते हैं और ओरिजिनल टीचिंग्स पर चलते हैं, लेकिन लिबरल पॉलिसीज को भी प्रमोट करते हैं, तो खुले विचारों के माने जाते हैं। लेकिन केशव चंद्र सेन क्या करते हैं, अपनी तेरह साल की बेटी का विवाह करते हैं, अपनी तेरह साल की बेटी का विवाह करते हैं कूच बिहार के राजा से। अब यहाँ पर विवाद खड़ा होता है कि एक तो आप समाज में कुरीतियों को खत्म करने के लिए काम कर रहे हैं कि भाई विडो रिमैरिज हो, महिलाओं को शिक्षा प्रदान की जाए, बाल विवाह जैसी जो व्यवस्था प्रचलन है इसको कम किए जाए, खत्म किए जाए, और दूसरी तरफ आप अपनी ही तेरह साल की बेटी का विवाह कर रहे हैं कूच बिहार से। तो यहाँ पर ये जो डुअल स्टैंड था केशव चंद्र सेन का देखकर यहाँ पर जो इनके ही अनुयायी थे उनका इनसे विश्वास थोड़ा, इनका मोह भंग हो गया और फिर आनंद मोहन बोस स्थापना करते हैं साधारण ब्रह्म समाज की। इसीलिए अब आपको याद रखना होगा कि केशव चंद्र सेन कौन थे। चलिए, the founder of Indian Brahmo Samaj, ठीक है, इंडियन ब्रह्म समाज के फाउंडर कौन थे? फाउंडर बोल लें, अगर फाउंडर बोले तो फाउंडर मतलब यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि इंडियन ब्रह्म समाज या फिर इंडियन, या तो अगर बोले इंडियन ब्रह्म समाज या फिर ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया, बात एक ही है, ठीक है। इंडियन ब्रह्म समाज या ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया, इसके फाउंडर थे केशव चंद्र सेन। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है who founded the Adi Brahmo Samaj. Adi Brahmo Samaj किसने स्थापना की आदि ब्रह्म समाज की? और आदि ब्रह्म समाज की स्थापना हमने देखा कि जब 1866 में डिवीजन होता है ब्रह्म समाज से, तो देवेंद्र नाथ टैगोर का बनता है क्या? आदि ब्रह्म समाज। देवेंद्र नाथ टैगोर बनाते हैं आदि ब्रह्म समाज। अगला क्वेश्चन कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है the principle of Brahmo Samaj is based on. Brahmo Samaj के अंदर जो बेसिक टीचिंग दी जाती है ब्रह्म की पूजा, ब्रह्म की उपासना करो, ब्रह्म की उपासना जो वेदांत की फिलॉसफी में भी मिलती है, यानी कि एक ऐसा ईश्वर जो निराकार है, हर जगह है, सर्वव्यापी है, ब्रह्म की आप पूजा करें, यानी कि एक ही भगवान की पूजा करें। ब्रह्म वो भगवान, वो गॉड जो कि सर्वव्यापी है, निरंकार है, जिसके कोई मूर्ति नहीं है। तो बेसिकली यहाँ पर बात जो जोर दिया गया था वो मोनोथीज्म पे, यानी कि यूनिटी पे। यूनिटी कैसी? भगवान जो हो आपके एक से अधिक ना हो, कैसे भगवान हो आपके? सिंपल यूनिवर्सल सिंगल गॉड हो, यूनिवर्सल सिंगल गॉड, मोनोथीज्म के ऊपर जोर दिया गया था, ठीक है। किसके ऊपर? मोनोथीज्म के ऊपर जोर दिया गया था, ठीक है।
Which of the following was not opposed by Raja Ram Mohan Roy? Raja Ram Mohan Roy ने इनमें से किस चीज़ का विरोध नहीं किया था? क्या चाइल्ड मैरिज का विरोध किया था? बिल्कुल किया था। क्या सती सिस्टम का किया था? बिल्कुल किया था। इसके खिलाफ तो इसके खिलाफ तो कानून भी लेकर आए थे। क्या आइडल वर्शिप का किया था? बिल्कुल किया था। क्यों? क्योंकि वो ब्रह्म समाज की स्थापना की थी और मोनोथीज्म की प्रचार प्रसार करते थे, ब्रह्म की पूजा की बात करते थे, मूर्ति के खिलाफ थे। क्यों? क्योंकि ब्रह्म निराकार और सर्वव्यापी है, तो इसीलिए आइडल वर्शिप का विरोध किया था, बिल्कुल किया था। क्या वेस्टर्न एजुकेशन का विरोध किया था? नहीं किया था। वेस्टर्न एजुकेशन खुद प्राप्त की थी और इनका मानना था कि वेस्टर्न एजुकेशन इंडिया के लोगों को जागरूक कर सकता है, समाज में सुधार ला सकता है और इंडिया के लोगों को सही राह जो दिखाएगी वो वेस्टर्न एजुकेशन दिखाएगी। Which of the following was started in protest against the religious social views of Ram Mohan Roy? Raja Ram Mohan Roy के जो सोशल व्यूज थे उसके अगेंस्ट एज अ प्रोटेस्ट इनमें से कौन सी चीज शुरू की गई थी, कौन सा अखबार, कौन सा जर्नल शुरू किया गया था? ठीक है, तो जो दिग्दर्शन है, दिग्दर्शन ये शुरू की, किया गया था, ये पहली मराठी मैगजीन है, ये पहली पहली मराठी मैगजीन है बाला शास्त्री जाम्बेकर के द्वारा, बाला शास्त्री जाम्बेकर के द्वारा स्थाप शुरू की गई ये पहली मराठी मैगजीन है। और बाला शास्त्री जाम्बे जाम्बेकर को father of father of Marathi Marathi father of Marathi journalism भी कहते हैं, फादर ऑफ मराठी जर्नलिज्म कहते हैं। तो ये राजा राममोहन रॉय के अगेंस्ट शुरू नहीं की गई थी। संवाद कौमुदी तो राजा राममोहन रॉय का ही न्यूज़पेपर था, ये भी नहीं शुरू किया गया था। बंगाल गैजेट आप जानते हैं पहला न्यूज़पेपर था, इंग्लिश में शुरू हुआ था 1780 में, जेम्स हिक्की द्वारा, जेम्स हिक्की द्वारा शुरू किया गया था बंगाल गैजेट, जिसको कैलकाटा जनरल एडवर्टाइजर भी कहा जाता था। तो समाचार चंद्रिका जो थी ये राजा राममोहन की पॉलिसी, राजा राममोहन रॉय का को प्रोटेस्ट करने, उनकी आइडियोलॉजी, उनके जो विचार थे उनको अपोज करने के लिए बनाई गई थी समाचार चंद्रिका, समाचार चंद्रिका बनाई गई थी राजा राममोहन रॉय के विचारों के खिलाफ, उनके अगेंस्ट अगेंस्ट प्रोटेस्ट करने के लिए। ठीक है, और ये चलाते थे कौन? इसकी शुरुआत की थी समाचार चंद्रिका की शुरुआत की थी भवानी भवानी चरण बंदोपाध्याय, बंदोपाध्याय ने शुरुआत की थी किसकी? समाचार चंद्रिका की। अगला क्वेश्चन कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है, ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन कहता है कि Which of the following statements is are correct about Brahmo Samaj? Brahmo Samaj के रेफरेंस में इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? It oppose the idol idol worship, बिल्कुल अभी देखा। It rejected the priestly class for the interpretation of the religious text. क्या मानना था ब्रह्म समाज का? ब्रह्म समाज का मानना था कि हमें किसी मिडिल मैन की, किसी पुजारी की, किसी खास व्यक्ति की जरूरत नहीं है जो कि हमें रिलीजियस स्क्रिप्चर का अनुवाद बताएगा। हर व्यक्ति रिलीजियस स्क्रिप्चर खुद से पढ़ सकता है, धर्म से जुड़े हुए जो शास्त्र हैं वो व्यक्ति खुद से पढ़ सकता है, कोई दूसरा व्यक्ति इंटरप्रेट करके नहीं बताएगा और हर व्यक्ति को अधिकार होना चाहिए कि वो खुद से रिलीजियस टेक्स्ट को पढ़े। क्या ये बात थी? बिल्कुल थी। It propagated the doctrine that Vedas are infallible. क्या वेदों को सर्व वेदों को ही सर्वव्यापी और सबसे सुप्रीम बताया था कि वेदास आर इनफैलिबल? ये राजा राममोहन रॉय ने बताया था। ब्रह्म समाज में क्या ये बताया गया था? ये बताया गया था दयानंद सरस्वती द्वारा। दयानंद सरस्वती द्वारा कहा जाता था कि वेद जो है वो इनफैलिबल है, यानी कि अल्टीमेट जो अटल सत्य है, जो लास्ट परम सत्य आपको दिखेगा वो दिखेगा किसके अंदर? वेदों में। और ये बात दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी, दयानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी, ठीक है, और ना कि ब्रह्म समाज के द्वारा। तो इसका सही जवाब है B, one and two only. अगला कहता है in the second half of the nineteenth century the best representative of neo Hinduism. Neo Hinduism का, नियो हिंदुइज्म आपको इनमें से किन से जुड़ा हुआ दिखेगा? तो नियो हिंदुइज्म का प्रचार करते थे स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद वेदांत की फिलॉसफी का प्रचार प्रसार करते थे और वेदांत की फिलॉसफी, वेदांत की फिलॉसफी को काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिकल मानते थे, काफ़ी ज़्यादा साइंटिफिक मानते थे और काफ़ी ज़्यादा बैलेंस मानते थे। पूरा जीवन व्यक्ति वेदांत की फिलॉसफी पर चला सकता है ऐसा मानते थे। और सिर्फ वेदांत नहीं, इन्होंने भाषण दिया था और जो प्रैक्टिस किया था वो था प्रैक्टिकल वेदांत। ये प्रैक्टिकल वेदांत का प्रचार प्रसार करते थे और ये कहते थे, ये कहते थे कि वेदांत आज के ज़माने के लिए बिल्कुल सही लाइफस्टाइल बता सकता है। कैसे? ये कहते थे कि स्पिरिचुअलिटी ज़रूरी है, तो स्पिरिचुअलिटी ज़रूरी है प्लस साथ में मटीरियलिज्म भी ज़रूरी है। तो मटीरियलिज्म और स्पिरिचुअलिटी दोनों होना बहुत ज़रूरी है, दोनों का बैलेंस ज़रूरी है। और ये चीज़ आपको कहाँ मिलेगी? ये मिलेगी प्रैक्टिकल वेदांत की फिलॉसफी में। प्रैक्टिकल वेदांत की फिलॉसफी में आपको स्पिरिचुअलिटी, स्पिरिचुअलिटी और मटीरियलिज्म का बैलेंस दिखेगा। और इसको ही कहा गया क्या? इसको कहा गया नियो हिंदुइज्म, यानी कि नए प्रकार के, नए प्रकार के हिंदुइज्म का प्रचार प्रसार स्वामी विवेकानंद ने किया और इसीलिए स्वामी विवेकानंद यहाँ पर इसका सही जवाब है। Who exponent pragmatic Vedanta? Pragmatic मतलब प्रैक्टिकल।
प्रैग्मेटिक मतलब प्रैक्टिकल, यानी कि व्यवहारिक, जिसको प्रैक्टिस किया जा सके। तो प्रैक्टिकल वेदांत की फिलॉसफी का प्रचार प्रसार किसने किया था? तो ये किया था स्वामी विवेकानंद ने, ठीक है। स्वामी विवेकानंद ने प्रैक्टिकल वेदांत की फिलॉसफी का प्रचार प्रसार किया था। Which of these eminent social reformers wrote book on Jnana Yoga, Karma Yoga और राजयोग? ज्ञान योग, कर्म योग, राजयोग, ये कौन से सोशो रिलीजियस रिफॉर्मर्स ने इन पर किताबें लिखी थी? तो ये वेदांत की फिलॉसफी पर आधारित किताबें थी जो कि लिखी थी स्वामी विवेकानंद ने, जो लिखी थी स्वामी विवेकानंद ने। तो स्वामी विवेकानंद ने ज्ञान ज्ञान योग, कर्म योग और राजयोग पर किताबें लिखी हुई है। Who founded Ramakrishna Mission? Ramakrishna Mission की भी स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद ने। क्यों? ताकि वो प्रैक्टिकल वेदांत की फिलॉसफी हर जगह हर व्यक्ति को पहुंचा सके। और रामकृष्ण नाम कहाँ से आता है? स्वामी विवेकानंद के जो गुरु थे उनका नाम था रामकृष्ण, रामकृष्ण परमहंस। रामकृष्ण परमहंस एक बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल व्यक्ति थे। अभी तक सबसे ज़्यादा स्पिरिचुअल व्यक्तियों की जब गिनती होती है तो रामकृष्ण परमहंस का नाम ज़रूर लिया जाता है। रामकृष्ण परमहंस वो व्यक्ति थे जो कि पढ़े लिखे नहीं थे, जिन्होंने ज्ञान किताबों से अर्जित नहीं किया था, लेकिन उन्होंने अपने जीवन को इस तरह से जिया था, उन्होंने हर चीज़ एक्सपीरियंस की थी, उन्होंने हर चीज़ का अनुभव किया था और उसके बाद फिर अपने जीवन में चीज़ों में ज्ञान में निष्कर्ष निकाला था। रामकृष्ण परमहंस वो व्यक्ति हैं जिन्होंने एक पुजारी के रूप में अपना जीवन बिताया, जिन्होंने अपने जीवन में मुस्लिम रहकर भी देखा कि कैसे चीज़ें चलती हैं, क्या हमें यहाँ पर क्या ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है, भगवान की प्राप्ति हो सकती है। और बाद में इनको यही बात पता चली कि सारे रास्ते एक ही तरफ मिलते हैं और इसीलिए रामकृष्ण परमहंस बहुत ज़्यादा डीपली स्पिरिचुअल व्यक्ति माने जाते हैं। जब भी एग्जाम्पल दिया जाएगा किसी भी स्पिरिचुअल व्यक्ति का तो रामकृष्ण परमहंस के बिना बात कंप्लीट नहीं हो सकती, क्योंकि रामकृष्ण परमहंस सिर्फ पढ़ी हुई बातों पर नहीं चलते थे, ये अनपढ़ थे, लेकिन इनका एक्सपीरियंस, इनका अनुभव एक ज्ञान के रूप में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि ज्ञान का अल्टीमेट जो एक नॉलेज है, नॉलेज का अल्टीमेट यूज़ क्या है कि आप कुछ एक्सपीरियंस कर सकें, कुछ बदलाव ला सकें। और अगर आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं और आपको किताबी ज्ञान की ज़रूरत नहीं है तो आपका पर्पज सर्व हो गया। तो इसीलिए रामकृष्ण परमहंस जो है बहुत ही डीपली स्पिरिचुअल व्यक्ति और गुरु थे स्वामी विवेकानंद के। और स्वामी विवेकानंद ने फिर स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। कब? अठारह सौ सत्तानवे में। कहाँ पर इसका आपको मठ मिलेगा? बेलूर, कोलकाता में। कोलकाता में बेलूर मठ जो मिलेगा, रामकृष्ण परमहंस का जो मिशन है, रामकृष्ण मिशन, इसका एपिसेंटर है, केंद्र है, हेडक्वार्टर है। I have no time to think of God, मुझे भगवान ईश्वर के बारे में सोचने का समय नहीं है। As there are too much work to be done here on earth, क्योंकि धरती पर ही बहुत सारी चीज़ हैं करने को। ये बात किसने कही थी? ये बात किसने कही थी? तो ये बात की गई थी ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा। ईश्वर चंद्र विद्यासागर भी एक स्कॉलर थे, एक समाज सुधारक थे, एक काफ़ी विद्वान व्यक्ति हुआ करते थे और इन्होंने ही, इन्हीं के एफर्ट से widow remarriage, Hindu widow remarriage act 1856 पास होता है। किसके समय पर? डलहौजी के समय पर। डलहौजी के समय पर, डलहौजी के समय पर जो हिंदू विडो रीमैरिज एक्ट पास होता है। विडो रीमैरिज यानी कि विधवा जो महिलाएं होती थी उनका पुनर्विवाह करवाने की मुहिम छेड़ी हुई थी ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने, और इनके अगेंस्ट, इनका विरोध करने के लिए एक और ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई थी किन्होंने? राधाकांत, राधाकांत देव ने। राधाकांत देव ने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई थी ईश्वर चंद्र विद्यासागर की मुहिम का विरोध करने के लिए। कंजर्वेटिव आइडियोलॉजी पर चलने चलते थे और राधाकांत देव की जो ऑर्गेनाइजेशन था, संगठन था, वो था धर्म सभा। वो थी धर्म सभा, ठीक है, वो थी क्या? धर्म सभा। The British Empire is completely rotten, corrupt, tyrannical and inferior in every way. ये बात किसने कही थी? जो ब्रिटिश साम्राज्य है ये खुद में पूरी तरह से भ्रष्ट है, अंदर से सड़ा हुआ है और पूरी तरह से अत्याचारी एक शासन है। ये किसने बात कही थी? तो ये बात कही थी सिस्टर निवेदिता ने। सिस्टर निवेदिता कौन है? ये एक आयरिश महिला थी, ये एक आयरिश महिला थी जो कि लंदन में मिलती हैं, लंदन में मिलती हैं स्वामी विवेकानंद से। स्वामी विवेकानंद से लंदन में मिलती हैं सिस्टर निवेदिता, और एक आयरिश महिला थी, लेकिन बाद में ये रामकृष्ण मिशन से जुड़ जाती हैं, अनुयायी बन जाती हैं स्वामी विवेकानंद की, और ये बात कही जाती है सिस्टर निवेदिता के द्वारा। दयानंद सरस्वती एस्टैब्लिश्ड, दयानंद सरस्वती ने इनमें से किस चीज़ की स्थापना की थी? दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। कब? 1875 में, ठीक है, अठारह सौ।
1875 के अंदर आर्य समाज की स्थापना होती है, कहाँ पर? बॉम्बे में, दयानंद सरस्वती के द्वारा। और वेदों का प्रचार करते हैं, नारा देते हैं go back to the Vedas, यानी कि वेद में जाकर हमें वापस ज्ञान अर्जित करना चाहिए जीवन को सुधारने के लिए, कहते हैं। आर्य समाज की स्थापना करते हैं 1875 में दयानंद सरस्वती, जिनका नाम ओरिजिनल होता है मूल शंकर, जिनका नाम होता है ओरिजिनल क्या? मूल शंकर, ठीक है, इनका नाम होता है ओरिजिनल मूल शंकर, ठीक है। और बाद में जब पॉपुलर हो जाता है आर्य समाज तो लाहौर में भी आर्य समाज को स्थापित किया जाता है स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। To whom is the credit of the revival of Vedas? वेदों को दोबारा से रिवाइव करने का, वेदों का पुनरुत्थान करने का क्रेडिट किसको, श्रेय जो है ये किसको जाता है? तो जाहिर सी बात है, अभी हमने देखा आर्य समाज की स्थापना की दयानंद सरस्वती ने, क्योंकि ताकि वेदों की टीचिंग का प्रचार प्रसार किया जा सके। Go back to the Vedas नारा दिया, तो सही जवाब है C. Who among the following had said good governance is not a substitute for the self government? यानी कि गुड गवर्नेंस अगर सेल्फ गवर्नमेंट है वो ज़्यादा ज़रूरी है, ना कि गुड गवर्नेंस। और गुड गवर्नेंस से आप सेल्फ गवर्नमेंट को रिप्लेस नहीं कर सकते, यानी कि इंपॉर्टेंस बता रहा है सेल्फ गवर्नमेंट की, हर कीमत पर सेल्फ गवर्नमेंट चाहिए। गुड गवर्नेंस कहकर आप हमें पागल नहीं बना सकते हैं। जैसे ब्रिटिश लोग हमेशा ऐसा ही कानून लेकर आते थे, कहते थे कि हम आपको गुड गवर्नेंस देंगे, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट देंगे, रिप्रेजेंटेटिव्स देखें देंगे, लेकिन इंडिया के लोग डिमांड कर रहे थे सेल्फ गवर्नमेंट की, सेल्फ रूल की। और ये बात किसने कही थी? ये बात कही थी गुड गवर्नेंस जो है रिप्लेसमेंट नहीं है किसका, अच्छे शासन का, सेल्फ सेल्फ रूल का रिप्लेसमेंट नहीं है। और ये बात कही थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने। अगला क्वेश्चन कहता है कहता है कि which of the following people first use the word Swarajya. कौन कौन इनमें से ऐसे व्यक्ति हैं जिन्होंने सबसे पहले स्वराज्य शब्द का इस्तेमाल किया and considered Hindi as the national language, और हिंदी को एक राष्ट्रीय भाषा के रूप में स्वीकार करने वाले व्यक्ति कौन से थे? तो सबसे पहले वो व्यक्ति थे स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी स्वामी दयानंद सरस्वती जिन्होंने आर्य समाज की स्थापना की थी, उनका मानना था कि हिंदी एक राष्ट्रीय भाषा होनी चाहिए और स्वराज्य की कल्पना भी सबसे पहले इन्होंने ही की थी। अगला क्वेश्चन कहता है, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हमें लगाना है, तुलसीदास। तुलसीदास आपको कब देखेंगे? तुलसीदास फिफ्टींथ सेंचुरी के सेंट हैं जो कि अकबर के समय के हैं। राजा राममोहन रॉय, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती। दोस्तों अगर आप लॉजिक से भी चलेंगे तो भी इसका आंसर तुरंत निकाल लेंगे।
सबसे पहले आएंगे एक, ठीक है। सबसे लास्ट में कौन आना चाहिए? सबसे लास्ट में अगर आपने थोड़े थोड़े भी काम याद है, राजा राम मोहन राय 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना करते हैं, तो इस रीजन के रहे होंगे, इस टाइम पीरियड के रहे होंगे। स्वामी विवेकानंद से जुड़ी हुई कोई बात अगर याद हो तो अगर याद करेंगे, अट्ठारह सौ तिरानवे में शिकागो में वर्ल्ड रिलीजियस कांग्रेस के अंदर हिंदुइज्म के ऊपर चर्चा करते हैं। साथ ही में अट्ठारह सौ सत्तानवे में, अट्ठारह सौ सत्तानवे के अंदर रामकृष्ण मिशन की, रामकृष्ण मिशन की स्थापना करते हैं। 1902 में मृत्यु हो जाती है, ठीक है। तो टाइम पीरियड आप देख देख सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा दयानंद सरस्वती कब? 1875 में आर्य समाज की स्थापना करते हैं। तो अगर आपको इनके जन्म की तिथि भी याद नहीं रहे, नहीं है, जन्म का जो ईयर है, जो जो आपको जन्म का साल है वो याद नहीं है तो भी लॉजिक से निकाल सकते हैं, इनके बारे में थोड़ा थोड़ा पता है। तुलसीदास आएंगे सबसे पहले, ठीक है, तुलसीदास आएंगे सबसे पहले, चलो जी एक आ गया। उसके बाद कौन आएगा? उसके बाद आएंगे राजा राममोहन रॉय। अब गाड़ी फंसती है चार और तीन में से, तो लॉजिक से भी देखेंगे तो आपको दिखेगा दयानंद सरस्वती पहले आते हैं, तो सही जवाब है बी, ठीक है, सही जवाब है बी। और राजा राममोहन रॉय का जन्म 1772 में होता है। राजा राममोहन का रॉय रॉय का जन्म 1772 में होता है। दयानंद सरस्वती का जन्म अट्ठारह सौ अट्ठारह सौ चौबीस में होता है। उसके अलावा ठीक है, स्वामी विवेकानंद का जन्म अट्ठारह के अंदर होता है। अट्ठारह में स्वामी विवेकानंद का जन्म होता है, ठीक है। और ऑलरेडी इसका आंसर हम निकाल चुके हैं। अगला क्वेश्चन कहता है, ठीक है, अगला क्वेश्चन कहता है कि who among the following had established Prarthana Samaj. Prarthana Samaj की स्थापना इनमें से किसने की थी? तो याद रखेंगे पी से प्रार्थना समाज, पी से पांडुरंग। तो आत्मा रंग पांडुरंग ने स्थापना की थी किसकी? प्रार्थना समाज की, ठीक है। आत्मा रंग पांडुरंग ने स्थापना की थी प्रार्थना समाज की, ठीक है। और महाराष्ट्र में वेस्टर्न इंडिया के अंदर, वेस्टर्न इंडिया में समाज सुधार की जब चर्चा होती है तो उसमें प्रार्थना समाज का नाम जरूर आता है। ज्योतिबा फूले जो थे, ज्योतिबा फूलों ने सत्यशोधक सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी, सत्य सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। और ज्योतिबा फूले ने गुलामगिरी किताब भी लिखी थी। कौन सी किताब? गुलामगिरी लिखी थी इन्होंने, ज्योतिबा फूले ने। इसके अलावा एमजी रानाडे, एमजी रानाडे को अंग्रेजों ने राव बहादुर का, राव बहादुर का टाइटल दिया हुआ था। राव बहादुर का टाइटल एमजी रानाडे को दिया गया था। इनको कॉमनली जस्टिस रानाडे के नाम से जाना जाता है। एक स्कॉलर, एक इम्पॉर्टेंट विद्वान थे ये भी। अट्ठारह में महाराष्ट्र में।
अठारह में महाराष्ट्र में, अठारह में महाराष्ट्र में गर्ल्स हाई स्कूल एस्टेब्लिश करते हैं। पहली बार पहला गर्ल्स हाई स्कूल एस्टेब्लिश अठारह में एम जी रानाडे करते हैं। साथ में इंदु प्रकाश के एडिटर भी थे। इंदु प्रकाश एक मराठी एक मराठी जर्नल हुआ करती थी, मराठी जर्नल इंदु प्रकाश के एडिटर हुआ करते थे एम जी रानाडे। तो महाराष्ट्र के जो रिफॉर्म्स की बात है उसमें एम जी रानाडे का नाम ज़रूर आता है। प्रार्थना समाज से भी जुड़े हुए थे, प्रार्थना समाज से भी जुड़े हुए थे। आत्माराम पांडुरंग ने शुरुआत की थी, लेकिन प्रार्थना समाज से जुड़े हुए भी थे एम जी रानाडे। तो दोस्तों ये था आज का सेशन। आई होप वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इसी सीरीज़ को हम जल्द से जल्द कंप्लीट करेंगे। मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट होने के लिए इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर जुड़ना होगा और मेल भी कर सकते हैं कोई और भी क्वेरी हो तो। तब तक पढ़ते रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे। धन्यवाद दोस्तों।